नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel learn invest and earn में। मैं हूं आपका दोस्त अमित और आज के वीडियो में करेंगे निफ्टी और bank nifty का Index एनालिसिस, देखेंगे कुछ स्टॉक्स जहां पर हमें लगता है कि अच्छा खासा मोमेंटम बन सकता है। सबसे पहले स्टार्ट करेंगे निफ्टी से। निफ्टी आज बहुत ही बढ़िया ट्रेड हुआ है, बहुत क्लियर कट निफ्टी ने सिग्नल दिए थे और आज बहुत बढ़िया प्रॉफिट हुआ है। अब मैं आपको यहाँ पर थोड़ा डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा। अगर आप टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हो तो आज आपने बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिस कर दिए हैं। मैं हमेशा कहता हूँ मैं बहुत कम ट्रेड करता हूँ, लेकिन जब ट्रेड मिलता है तो मैं उसको छोड़ता नहीं हूँ। आज बहुत अच्छे तरीके से निफ्टी ने ट्रेड दिया है और ये ट्रेड ऐसे था कि अपने तरफ चल के आ रहा है और कह रहा था कि ले लो, आज जितना हो सके उतना आप कमा लो। This was the intention of Nifty today. इतना क्लियर कट आज चार्ट्स पे दिख रहा था। अब सबसे पहले स्टार्ट करता हूँ निफ्टी से। निफ्टी देखिए यहाँ पर आज जब ये कल की कैंडल है, ये कल का ट्रेड है और ये कल जिस हिसाब से निफ्टी ने यहाँ पर क्लोज किया हुआ है, आज मार्केट खुलते ही सबसे पहले, मार्केट खुलने से पहले इनफैक्ट सबसे पहले मैंने क्या चीज़ की, कल का टॉप इसको आज मैंने मार्क किया। कल कहाँ से निफ्टी ने रिवर्सल लिया था, ये एक ट्रेंड लाइन मैंने बनाई, एक ये वाली ट्रेंड लाइन बनाई और एक ये वाली ट्रेंड लाइन बनाई। सिंपल है, आज का दिन स्टार्ट होने से पहले ये तीन चार ट्रेंड लाइन बनी हुई थी। ये क्या था, ये था कल का लो, ये था कल का टॉप और ये दो जो वन और टू है यहाँ से कल निफ्टी ने रिवर्सल लिया था। तो ये ची-, तीन चीज़ें हम लोगों ने मार्क की थी। आज ऑलमोस्ट जहां निफ्टी खुला वो कल के टॉप के पास खुला और खुलते ही आप देखोगे तो ये open is equal to high वाला आज फंडा था। Open is equal to high, जितने लोगों ने पहले हमारे वीडियोस देखे हैं, हमने कई बार एक्सप्लेन किया हुआ है इसका कंसेप्ट क्या होता है। यहाँ पर एक चीज़ समझ में आ गई थी कि आज निफ्टी में डाउन ट्रेंड होने वाला है, ये आज क्लियर हो गया था। जैसे ही open is equal to high आ गया, हम समझ गए कि आज डाउन ट्रेंड आने वाला है। अब यहाँ पर हमने स्टार्टिंग में 17,200 का पुट लिया था, ये हमने टेलीग्राम चैनल पे अपडेट किया था कि ये रडार पे रहने वाला है और यही हमने लिया और यहाँ पर अच्छा खासा प्रॉफिट बुक किया हमने जब वो इस लेवल से बाउंस कर रहा था। जब ये इस लेवल से बाउंस कर रहा था तो हमने ये फर्स्ट या सेकंड कैंडल के आसपास बुक किया है। ऑलमोस्ट 25% हमने कैपिटल, अ, अ, 25% हमने ऑप्शन में आज यहाँ पर प्रॉफिट कमाया। उसके बाद निफ्टी ने बाउंस किया, बाउंस करके देखिए ऑलमोस्ट जो ये ट्रेंड लाइन है यहाँ से वापस लेकिन सपोर्ट आया। यहाँ पर मैंने एक बार टेलीग्राम चैनल पे फिर से डाला था कि यहाँ पर आ रहा है, यहाँ पर हम लोग एक बार ट्रेड लेंगे और यहाँ से मैंने वापस से 17,200 का ही पुट लिया था और इस बार मुझे ऑलमोस्ट, अ, 13% के आसपास का प्रॉफिट हुआ है बस ये एक कैंडल में। छोटी सी कैंडल आई है, लेकिन ये कैंडल देखिए जिस हिसाब से फॉर्मेशन होके एक साइडवेज गया था, यहाँ पर एक अच्छा खासा एक चीज़ समझ में आ रही थी कि जो हमने ट्रेंड लाइन बनाई है ये ट्रेंड लाइन को अच्छे से रिस्पेक्ट कर रहा है। थोड़ा चीज़ों को क्लियर करता हूँ और अच्छे समझ में आएगा। ट्रेंड लाइन को बहुत अच्छे से रिस्पेक्ट कर रहा था एज अ रेजिस्टेंस।
एज अ रेजिस्टेंस यहाँ पर एक्ट कर रहा था, तो इसने एक सिग्नल दे दिया कि अगर ये एक साइडवेज जो जोन है इसके बाहर निकलेगा, 17,100 के नीचे आएगा तो आपको फिर से एक बार मौका मिलेगा। ये चीज़ मैंने वापस से बताई थी कि देखिए ये वाला जो जोन है, ये जो हमारा कल का लो है, इसको अगर ब्रेक करेगा तो बहुत तेज़ मोमेंटम आएगा। टेलीग्राम चैनल से जुड़े रहिए इसलिए कहता हूँ, और फटाफट अपडेट्स मिलते रहेंगे लगातार। यहाँ पर हमने 17,100 और 17,000 दो हमने पुट खरीदे थे, 17,100 का पुट और 17,000 का पुट, बहुत ही ज़ोरदार प्रॉफिट हुआ है। इसमें 40% का प्लस प्रॉफिट हुआ है और इसमें 28% का प्रॉफिट हुआ है। तो बहुत तेज़ी से गया है। हालांकि पुट और भी ऊपर गया था, लेकिन मैंने यहाँ पर जो मेरी आदत है, मैं पार्शियल प्रॉफिट बुक करता रहता हूँ और बाद में अपने स्टॉप लॉस को ट्रेल करता रहता हूँ। थोड़ा सा जैसे ही पीछे आया निफ्टी, वहाँ पर हम लोगों ने अपना एग्जिट कर दिया। लेकिन ये जो तीन कैंडल थी 15 मिनट्स के चार्ट के ऊपर, देखिए आप किस हिसाब से वॉल्यूम जनरेट हुआ है। इसने एक बार भी सिग्नल नहीं दिया है कि आप अपना प्रॉफिट बुक कीजिए, और इसकी वजह से ही जो कंटिन्यूअस फॉल हुआ है, हैवी सेलिंग हुई है यहाँ पर। हैवी सेलिंग में मतलब तगड़ा पैसा, मोटा पैसा, पैसा बनता है अगर आप टेक्निकली साउंड रहोगे, टेक्निकली चीज़ों को फॉलो करोगे और सबसे इंपॉर्टेंट सिंपल सेटअप को फॉलो करोगे। सिंपल सेटअप है, कोई इसमें आप देख रहे हो ट्रेंड लाइन के अलावा ना मूविंग एवरेज है ना वी वैप है, कुछ नहीं है। प्रीवियस हाई लो मैंने मार्क किया हुआ था और high H I G H high, okay so previous high low mark किया था, प्रीवियस स्विंग्स मैंने बनाए थे और टेलीग्राम पर भी पोस्ट किया था। तो बढ़िया पैसा बना है। अब कल के लिए इंपॉर्टेंट सेशन, इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या होने वाले हैं, seventeen thousand. Seventeen thousand is going to be very important for tomorrow. और कल के लिए इंपॉर्टेंट इसलिए होने वाला है क्योंकि देखिए आज यहाँ पर इतनी सेलिंग आई है, ऑलमोस्ट 17,300 से कल से लेके आज तक सेलिंग आ गई है। तो 350 पॉइंट्स का जो बंदा प्रॉफिट लेके बैठा है, एक्सपायरी पास में आ गई है, आज वन वे यहाँ पर ट्रेड भागा है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर कल के ट्रेडिंग सेशन में एक साइडवेज मोमेंटम हो सकता है, मार्केट एक रेंज में घूम सकता है और वो रेंज क्या होगी, 17,100 से लेके 16,900। बहुत ज़्यादा गंदगी हो रही है। 17,100 से लेके 16,900 ये एक रेंज हो सकती है जिसके बीच में मार्केट वॉलेटिलिटी हो सकती है कल के ट्रेडिंग सेशन में। अगर इस रेंज के बीच में मार्केट फंसा रहता है, मैं कहूँगा अवॉइड ट्रेडिंग फॉर टुमारो। थोड़ा सा रेस्ट लीजिए, ज़रूरी नहीं है कि रोज़ ही पैसा कमाना है, लेकिन जब कमाना है तो अच्छे से कमाना है। ट्रेंड आने दीजिए, देखो ट्रेंड आएगा, आपके फेवर में आएगा, सेटअप आपको चिल्ला चिल्ला के कहेगा मुझे खरीदो या मुझे बेचो, पैसा आपका दरवाजे पे वेट कर रहा है। तो उस हिसाब से हमें ट्रेडिंग करना है, ना कि हमें फोर्सफुली कोई ट्रेड को लेना है। तो सिंपल है, 16,900 के नीचे, या मैं कहूँगा अगर थोड़ा एग्रेसिव हो तो 950 जो आज का लो है इसके नीचे भी अगर ट्रेड करना स्टार्ट करता है, कहीं बीच में खुल के 17,000 के आसपास खुलता है और फिर उसके बाद एक डिप लेता है नीचे की तरफ, 16,950 को ब्रेक करता है, सेल कर दीजिए। मात्र 50 पॉइंट का स्टॉप लॉस लगाना है आपको, मात्र 50 पॉइंट का, 17,000 का स्टॉप लॉस लगा के आपको यहाँ बैठना है, फिर आपका अच्छा खासा पैसा बन सकता है। लेकिन अगर इस रेंज के अंदर फंसा रहता है तो मैं कहूँगा कि आप अवॉइड कर सकते हो। बाइंग के लिए फ़िलहाल नहीं कहूँगा, क्योंकि मुझे नहीं लगता है कि ऊपर जाएगा तो जितनी बार ऊपर जाएगा यहाँ पर सेल ऑन राइज वाला फंडा यूज़ होगा, तो बाइंग के लिए थोड़ा सा दूर रहेंगे। अब आते हैं bank nifty में। banknifty देखिए, banknifty ने भी बहुत अच्छे से परफॉर्म किया है, लेकिन banknifty उतना क्लियरली गिव अप नहीं कर रहा था जितना निफ्टी कर रहा था। banknifty में मैंने सिर्फ दो चीज़ें की थी आज। ये मेरा जो था ये हाई था, इसको मैंने आज सुबह मार्क कर लिया था, ये एक जोन था इसी हाई के पास, और यहाँ पर एक जो मेरा ये दो बार स्विंग बना हुआ है, यहाँ पर भी आप देखोगे यहाँ पर एक स्विंग बना है, तो इस स्विंग को मैंने मार्क किया था। banknifty में आज ट्रेड मैंने सिर्फ ये एक कैंडल पे लिया है और सिर्फ एक ही ट्रेड लिया है, वो भी 39,000 का पुट और अक्टूबर एक्सपायरी। ये मैंने आज ट्रेड किया हुआ है, एक ही ट्रेड है। ऑलमोस्ट 580 के आसपास मेरी एंट्री थी और 815 के आसपास मैंने यहाँ पर एग्जिट किया हुआ है। बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ है मंथली एक्सपायरी में, इन द मनी में भी ट्रेड किया था मैंने, लेकिन यहाँ पर जो डेढ़ सौ पौने दो सौ पॉइंट का फॉल आया है वो फॉल में एकदम बल्ले बल्ले हो गया है। अब कल के लिए क्या करना है, कल के लिए सबसे इंपॉर्टेंट लेवल जो होने वाला है वो रहने वाला है ये वाला लेवल। ओ ओ ओके, सो वो रहने वाला है ये वाला लेवल, क्योंकि यहीं से मार्केट ने भागना चालू किया था। ऑलमोस्ट देखिए मार्केट धीरे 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 लोअर हाइज करते हुए वापस वहीं पर आ गया है। अब 38,500 टू बी मोर प्रिसाइज 38,500 के नीचे अगर निकलता है तो सेलिंग प्रेशर जो है वो फिर से आ जाएगा, फिर से लोग सेलिंग चालू कर देंगे और लोग एक्सपेक्ट करेंगे कि ये 38,800 से लेके 700 के रेंज में कहीं खुले, ऐसे ऐसे करके फिर ब्रेकडाउन दे, तो यहाँ पर आपको एक अच्छा खासा ट्रेड मिल सकता है। सो 38,500 के नीचे आएगा तो सेल करना है। बाइंग के लिए हमें वेट नहीं, बाइंग के लिए अभी नहीं करना है। एक सिंपल सी ट्रेंड लाइन बनानी है और देखना है कि ट्रेंड लाइन के अंदर रहता है या ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आता है। ट्रेंड लाइन कैसे बनानी है, सिंपल सी देखिए यहाँ पर एक लाइन खींच ली और यहाँ पर भी मैंने एक लाइन खींच ली। अब यहाँ पर एक समोसा बन गया है, एक ट्रायंगल बन गया है। अगर इसके अंदर ऐसे ऐसे स्क्वीज होता है फिर जो ब्रेकआउट आएगा ऊपर या नीचे, नीचे आएगा तो जो पैसे हैं वो ज़्यादा बनेंगे अच्छे से, और ऊपर आएगा तो सेल ऑन राइज, तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा ऊपर की तरफ कमाने में। तो इस तरह की स्ट्रेटजी रखना है कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए। अब देखते हैं कुछ स्टॉक्स जहां पर हमें लगता है कि अच्छा खासा ट्रेड बन सकता है कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे निफ्ट अदानी पोर्ट से। अदानी पोर्ट देखिए, अगर मैं डेली चार्ट्स पे आपको दिखाऊं तो यहाँ पर एक अच्छा खासा फॉल, ओ, ओ कलर चेंज करता हूँ, ओके, सो यहाँ पर एक अच्छा खासा फॉल आया, एक बार एक पुल बैक आया, अब पुल बैक के बाद वापस जर्नी स्टार्ट कर रही है। आज इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि 800 के नीचे, 800 के नीचे क्लोज हुआ है, 797 पे क्लोज हुआ है। मैं कहूँगा थोड़ा हाईली वोलेटाइल स्टॉक है तो 790 के नीचे जाने दीजिए, 95 के आसपास मैं कहता हूं अगर आप एग्रेसिव सेलर हो तो 95 के नीचे, वरना 790 के नीचे जाएगा तो यहाँ पर आपको सेल करना है। आपका टारगेट जो होगा वो होगा 770 के आसपास तक। आप बीच में 10-10 पॉइंट पर 780 और 770 पे टारगेट रख सकते हो। 800 का आपका एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस होगा। मुझे लगता है कि अगर ये 750 तक निकलता है तो इसको आप कैरी फॉरवर्ड करना, क्योंकि फिर ये आपको एक तगड़ा पैसा देगा, ये 700 तक जा सकता है। तो अदानी पोर्ट्स अगर आपको ट्रेड करना है, अदानी के कोई भी स्टॉक्स ट्रेड करने हैं तो थोड़ा बड़े के लिए ट्रेड कीजिए, क्योंकि यहाँ पर अगर रिस्क ज़्यादा है तो यहाँ पर पैसा भी ज़्यादा बनता है। ये अगर मोमेंटम देता है तो बहुत ज़ोर से मोमेंटम देता है। दूसरा स्टॉक जो हमने शॉर्टलिस्ट किया है ये है बीपीसीएल। यहाँ पर देखिए बहुत दिनों से इस लेवल के आसपास, बहुत दिनों से, ओ ओ ये क्या कर दिया मैंने, ओके, बहुत दिनों से यहाँ पर देखिए 300 के आसपास ये मंडरा रहा है, ऊपर जाता है फिर 300 के आसपास आता है। अब यहाँ पर देखिए ऑलमोस्ट एक ब्रेकडाउन करने की कोशिश कर रहा है। मुझे लगता है कि ये एक छोटा सा एक हर्डल है, लेकिन कल 295 के नीचे अगर जाता है तो यहाँ पर सेल कीजिए और फिर ये एक परपेचुअल सेल हो जाएगा। मुझे लगता है कि यहाँ पर बहुत सारे सेलर्स एक्टिव हो जाएंगे, क्योंकि बहुत लोगों के स्टॉप लॉसेस 300 के आसपास होंगे। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि एक अच्छा खासा सेल बनेगा। अगर ये 295 290 के रेंज में क्लोज होता है तो ये लंबा नीचे जाएगा फिर। तो उस हिसाब से आपको बीपीसीएल में प्लान करना है, पाँच रुपये का स्टॉप लॉस लगाना है। यहाँ पर भी एक अच्छा खासा सेटअप बन सकता है ट्रेड का। आज जिन लोगों ने कल का वीडियो देखा था उन्हें आज इन्फोसिस में बहुत बढ़िया प्रॉफिट हुआ है। हमने कहा था फोर, 1465 के ऊपर आपको बाय करना है, बहुत ईजिली उसने बाय का सेटअप दिया। आपके दोनों ही टारगेट, फर्स्ट टू टारगेट्स आपके बहुत इजीली अचीव हो गए थे यहाँ पर, और उसके बाद गिरावट आने चालू हुई है। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हमें समझना है कि हमें ट्रेड में एंटर कब करना है और हमें प्रॉफिट कहाँ बुक करना है। ऊपर जा रहा है इसका मतलब ये नहीं कि अब ये आज ही हमें लखपति करोड़पति बना देगा। हमें ट्रेड में रिस्क रिवॉर्ड अपने फेवर में रखना है। अगर आप प्रॉफिट में जा रहे हो तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का यूज़ करना है और प्रॉफिट को मैक्सिमाइज करना है। सेम चीज़ आज एक्सिस बैंक में हुई है, 780 के आसपास हम लोगों ने एंट्री की थी, 780 के आसपास एंट्री हुई है और उसके बाद देखिए अच्छे से इसने ऑलमोस्ट 795 का इसने हाई लगाया है। फर्स्ट टू टारगेट्स हिट और उसके बाद ये नीचे आया है। तो एंट्री और एग्जिट आप अगर सीख जाओगे प्रॉपरली तो यहाँ पर आपका अच्छा खासा पैसा बन सकता है। जो तीसरा और आखिरी स्टॉक हमने शॉर्टलिस्ट किया हुआ है टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स देखिए वीक लग रहा है, कंटिन्यूअस एक डाउन ट्रेंड चैनल में आ रहा है। यहाँ पर एक डब्ल्यू पैटर्न बना के निकलने की कोशिश हो रही थी, लेकिन सडन एक गैप डाउन आके वापस ये फिजल आउट होते नजर आ रहा है। 390, 390 के नीचे अगर निकलता है तो यहाँ एक सेल बनेगा और यहाँ पर आपके टारगेट्स थोड़ा सा बढ़ा दूंगा मैं 385 इंट्राडे के लिए और 380। लेकिन अगर आप पोजीशन कैरी करते हो तो 360 तक के मुझे यहाँ पर टारगेट्स नज़र आ रहे हैं टाटा मोटर्स में। तो टाटा मोटर्स देखिए इस लेवल के आसपास जो है यहाँ पर मुझे लगता है 65 60 के आसपास तक टाटा मोटर्स एक बार टेस्ट कर सकता है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। अगर वीडियो पसंद आया है, कुछ नया सीखने को मिला है, हमारे वीडियो देख के अगर आपका पैसा बन रहा है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। Thanks for watching the video. Keep learning, keep investing and keep earning.